Hello everyone, welcome back to Parcham. I am Pooja. आज हम अपने इंडियन हिस्टोरिकल फिगर सीरीज में अगला जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, अगली हम एक ऐसे पर्सनालिटी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जिन्होंने उस दौर पे, मतलब नाइनटीन सेंचुरी की अगर हम बात करते हैं तो उस दौर पे उन्होंने विडो रीमैरिज पे फोकस किया, वीमेन एम्पावरमेंट पे फोकस किया। और उस दौरान आज भी अगर हम देखते हैं तो हमारी सोसाइटी में अगर आप आस पड़ोस में कभी भी डिस्कशन करते हैं या सुनते हैं तो इंटरकास्ट मैरिज को तो आज भी हमारी सोसाइटी में पूरी तरीके से you know accept नहीं किया जाता। उस समय इन्होंने इंटरकास्ट मैरिज की, उनके पेरेंट्स ने इन्हें परमिशन दिया। आज हम बात करने वाले हैं हमारे भारत देश की पहली गवर्नर के बारे में। बिल्कुल आपने सही समझा, Sarojini Naidu. तो आज हमें क्या-क्या सीखना है? हमें सीखना है कि जैसे कि महात्मा गांधी जी को केसरी हिंद का टाइटल दिया गया था, आप लोगों ने ये पढ़ा होगा और सुना भी होगा। अगर नहीं पढ़ा और सुना है तो मैंने महात्मा गांधी जी की बायोग्राफी को पूरा का पूरा दो अलग-अलग पार्ट्स में कवर किया है, आप उसे एक बार देखेंगे तो आपको पूरा नॉलेज हो जाएगा। उसी प्रकार Sarojini Naidu जी को भी केसरी हिंद का टाइटल दिया गया था, उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। तो कहानी जो है इनकी अर्ली लाइफ से शुरू होगी, फिर इनका पॉलिटिकल करियर देखेंगे हम, लेगेसी देखेंगे और अंत में अपने सेशन को ख़त्म करेंगे। अगर सेशन पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को अगर पहली बार आ रहे हैं। वन मोर इंपॉर्टेंट थिंग कि आप कॉपी पेन लेकर बैठेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट डाउन करते जाएंगे। जो भी Sarojini Naidu के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ पॉइंट्स होंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो मैं आपको यहाँ पे कवर करा दूंगी एक ही सेशन में। ओके है। इसके अलावा SSC कोर्स अवेलेबल है parcham के एप्लीकेशन में, तो आप उसे परचेस कर सकते हैं। पूजा टेन कोड का यूज़ करके एडिशनल टेन परसेंट उसमें आपको ऑफ मिल जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं हम Sarojini Naidu के बारे में। इन्हें हम नाइटिंगेल ऑफ इंडिया कहते हैं, है ना, भारत की कोकिला भी कहा जाता है। और महात्मा गांधी इन्हें, अ, महात्मा गांधी जी इन्हें बुलबुल भी कहा करते थे। तो महात्मा गांधी जी ने ही इन्हें नाम दिया था nightingale of India, Bharat कोकिला, ठीक है। तो she was also known as the nightingale of India और भारत कोकिला, और ये नाम इन्हें महात्मा गांधी जी ने दिया था। ऐसा नहीं है कि केवल महात्मा गांधी जी ने ही इन्हें नाइटिंगेल ऑफ इंडिया कहा था, नहीं, Sarojini Naidu जी ने भी महात्मा गांधी जी को एक नाम दिया था। आप जानना चाहोगे वो नाम क्या है? Mickey Mouse. तो मिक्की माउस कह के बुलाया करती थी महात्मा गांधी जी को Sarojini Naidu, और वैसे ही महात्मा गांधी जी Sarojini Naidu जी को नाइटिंगेल ऑफ इंडिया या भारत कोकिला के नाम से जानते थे। आप लोग ने देखा होगा कई सारे पॉलिटिशियन जो रहे हैं, जो फ्रीडम मूवमेंट में स्ट्रगल किया है, फाइट किया है हमारे देश के लिए, बहुत सारे लोग इंस्पायर हुए हैं या फॉलोअर रहे हैं महात्मा गांधी जी के। उनमें से एक थी Sarojini Naidu. जितने भी गांधी जी के आप मूवमेंट देखेंगे, चाहे वो क्विट इंडिया मूवमेंट हो, नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट हो, खिलाफत मूवमेंट हो, दांडी मार्च हो, हर एक मूवमेंट में Sarojini Naidu जी ने गांधी जी का सहयोग किया है, गांधी जी का साथ दिया है। और जितने भी लीडर गांधी जी के सहयोग में खड़े रहे हैं या गांधी जी का साथ दिया है, उनको जेल तो जाना ही पड़ा है। तो कई बार Sarojini Naidu जी को भी जेल जाना पड़ा है, चाहे वो दांडी मार्च का समय हो, भारत छोड़ो आंदोलन जो था उस समय तो सारे के सारे बड़े लीडर को पकड़ के जेल में डाल दिया गया था, तो उनमें से एक Sarojini Naidu भी थी।
ठीक है, तो महात्मा गांधी जी की फॉलोअर्स थी, महात्मा गांधी जी से काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर हुई थी और पॉलिटिक्स को ज्वाइन इन्होंने किया था। तो she play an important role in India's freedom struggle and also promoted women's right. इन्होंने हमारे देश में जैसे कि पॉलीगेमी चलती थी, पॉलीगेमी मतलब बहु विवाह करना, एक व्यक्ति ने पचास पचास शादियां करके रखी हुई हैं, है ना, तो पॉलीगेमी चलती थी, तो पॉलीगेमी के खिलाफ आवाज़ उठाई। अब हमारे देश में होता क्या था, जैसे कि कोई स्त्री है, कोई महिला है, वो विडो हो गई, उसके हस्बैंड का डेथ हो गया है, तो होता क्या था, उस पर इतना ज़्यादा, अ, सामाजिक प्रेशर हुआ करता था कि वो गलत रास्ते पे या फिर पैसे कमाने के लिए वो प्रोस्टिट्यूशन में इंगेज हो जाना, मतलब उनकी हालत काफ़ी ख़राब थी। तो विडो रीमैरिज पे ध्यान देना, वीमेन एम्पावरमेंट, वीमेन एजुकेशन पे ध्यान देना, वीमेंस के राइट के लिए लड़ना, ये सभी काम सरोजिनी नायडू जी के द्वारा किए गए हैं। अगर इनके जन्म के ऊपर चर्चा करते हैं तो तेरह फरवरी को इनका जन्म होता है 1879 में हैदराबाद में। तो थर्टीन फेब 1879 में हैदराबाद में इनका जन्म, एक बंगाली ब्राह्मण परिवार में इनका जन्म होता है। तो इनका नाम सरोजिनी नायडू नहीं होता बेसिकली, इनका ओरिजिनल जो नाम आप देखेंगे वो सरोजिनी चट्टोपाध्याय देखेंगे। वो तो शादी के बाद इनका नाम चेंज हो गया था, क्योंकि हस्बैंड का जो सरनेम होता है वो लगाना होता है अपने नाम के बाद, तो शादी के बाद उनका नाम सरोजिनी नायडू हुआ है। लेकिन हैदराबाद के एक बंगाली, बंगाली ब्राह्मण फैमिली में इनका जन्म होता है और इनका ओरिजिनल नाम जो है वो सरोजिनी चट्टोपाध्याय होता है। तेरह फरवरी को इनका जन्म होता है, इसलिए तेरह फरवरी, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा इन्होंने स्त्रियों के लिए, फीमेल्स के लिए काफ़ी कुछ काम किया, उनके एम्पावरमेंट के लिए, उनके राइट के लिए, इसलिए national women's day, national women's day हम थर्टीन्थ ऑफ फेब को सेलिब्रेट करते हैं, जो कि सरोजिनी नायडू जी की बर्थ एनिवर्सरी होती है। इस पॉइंट को भी आपको ध्यान में रखना है। तो तेरह फरवरी को इनका जन्म 1879 में हैदराबाद में होता है। ठीक है, इनके फादर का नाम अघोरनाथ चट्टोपाध्याय होता है, जो कि जो निज़ाम कॉलेज था हैदराबाद में, वहाँ पर प्रिंसिपल होते हैं, वहाँ पे पढ़ाने का काम करते हैं, प्रिंसिपल होते हैं। और इनके जो बचपन का नाम होता है वो सरोजिनी चट्टोपाध्याय होता है। शादी के बाद इनका नाम सरोजिनी नायडू हो जाता है। अगर इनकी माता के बारे में बात करते हैं तो बरधा सुंदरी देवी इनकी माता का नाम होता है। अब इन्होंने अर्ली एजुकेशन जो है हैदराबाद का निज़ाम, निज़-, हैदराबाद की यूनिवर्सिटी हो गई, वहाँ पर इन्होंने मद्रास यूनिवर्सिटी हो गई, वहाँ पर इन्होंने अपनी अर्ली एजुकेशन को कंप्लीट किया। At the age of twelve she enter the university of Madras. University of Madras में इन्होंने एजुकेशन किया। साथ ही साथ बारह साल की उम्र में इन्होंने लिखना शुरू कर दिया। बहुत ही शानदार पोइट रही हैं, बहुत ही शानदार इन्होंने रचनाएं की हैं, कविताओं को लिखा है। और आज भी हमारी अगर एनसीईआरटी की बुक आप उठाते हैं तो कई सारी कविताएं आपको उसमें सरोजिनी नायडू जी की देखने को मिल जाएंगी। इंडियन वीवर करके एक कविता है जो सरोजिनी नायडू जी की है, और ये बच्चों से काफ़ी ज़्यादा प्यार करती थी। ठीक है, तो बच्चों से रिलेटेड उन्होंने कई सारी कविताएं लिखी हैं। तो एक बहुत पॉलिटिशियन होने के साथ साथ एक बहुत ही शानदार पोइट भी रही हैं सरोजिनी नायडू, और उन्होंने बारह साल की उम्र में लिखना शुरू कर दिया था। ठीक है ना, पर्शियन स्कॉलर भी रही हैं। पर्शिया में इनकी जो रचना की है, इन्होंने कई सारी रचनाएं, अ, पर्शिया में भी की है, पर्शियन लैंग्वेज में की है, इंग्लिश में भी की है, अ, तेलुगु, क्योंकि अब हैदराबाद से बिलोंग करती हैं, तो अलग-अलग लैंग्वेज में इन्होंने जो है वो रचनाओं को किया है, ठीक है। फिर इसके बाद 1895-98 में ये किंग्स कॉलेज लंदन में पढ़ाई करने के लिए जाती है और लंदन के बाद एक कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करती है। मतलब आप देखेंगे तो यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास में, फिर किंग्स कॉलेज लंदन में और फिर कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में इन्होंने पढ़ाई की। और पढ़ाई करने के लिए जो इनको मदद की है या स्कॉलरशिप दी है वो हैदराबाद के निज़ाम ने दी है। क्यों दी है भाई? क्योंकि आप सोच रहे होंगे कि इनके जो फादर हैं वो प्रिंसिपल है निज़ाम कॉलेज हैदराबाद में, इसलिए इनको स्कॉलरशिप दी गई है। ऐसा नहीं है। जैसा कि मैंने कहा कि 12 साल में इन्होंने लिखना शुरू कर दिया था और इनकी जो बहुत ही फेमस इन्होंने जो राइटिंग लिखी है, जो लिखा है वो है महार मुनीर। कौन सी रचना है? महार मुनीर रचना इन्होंने की है और ये जो है पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड ये रचना फैली है। इसके बाद हैदराबाद के निज़ाम तक ये रचना पहुंची। उसके बाद काफ़ी ज़्यादा इसे पॉपुलैरिटी मिली और काफ़ी ज़्यादा खुश हुए हैदराबाद के निज़ाम और खुश होकर इनको हायर एजुकेशन के लिए जो हैदराबाद का ट्रस्ट था, है ना, उससे इन्हें स्कॉलरशिप मिली और स्कॉलरशिप पर मिलने के बाद ये लंदन के किंग्स कॉलेज में स्टडी करने के लिए गई हैं। She went for higher education in London and Cambridge at early age. This play also impress the Nawab of Hyderabad and gain popularity. जैसा कि कहा, माहिर मुनीर जो इनकी रचना है उसके कारण इन्हें बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिली और हैदराबाद के निज़ाम ने इन्हें जो है वो आगे की फर्दर स्टडी करने के लिए अपने ट्रस्ट से वो है फंड भी दिया, स्कॉलरशिप दी, जिसके कारण ये किंग्स कॉलेज लंदन गई, बाद में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी भी गई। अब वहाँ पर जब जाती हैं पढ़ाई करने के लिए तो उनकी मुलाकात होती है आर्थर साइमन से, जो कि एक साहित्यकार हैं, नोबेल प्राइज़ विजेता भी रहे हैं आर्थर साइमन, और एडमंड गॉस से इनसे उनकी मुलाकात होती है। और जब इनसे मुलाकात होती है तो उस समय इनकी एज काफ़ी कम है, 16-17 साल की हैं और 16-17 साल की उम्र में वो कविताएं लिख रही हैं। तो उतनी ज़्यादा कविताएं, मतलब कविताएं बहुत शानदार हैं लेकिन उतनी ज़्यादा गंभीरता नहीं है, मतलब उनको थोड़ा सा रिफाइन करने की ज़रूरत है अपनी कविताओं को। तो जब ये आर्थर साइमन से मिलती हैं तो वो उन्हें बताते हैं कि आप अपनी कविताओं में जो आपके देश है, आपका जो कंट्री है, उसके बारे में लिखो, वहाँ की नदियों के बारे में, लेक्स के बारे में, माउंटेन्स के बारे में, वहाँ के कल्चर, वहाँ की ट्राइब, वहाँ की क्या सोशल पॉलिटिकल कंडीशन है, मतलब अपने देश को फोकस करते हुए आपको कविताएं लिखनी है। तो उनसे वो प्रभावित हुई और उस तरीके से उन्होंने अपने कविताओं में जो चेंजेस किए हैं और वो ट्वेंटी सेंचुरी अगर आप देखेंगे तो उनकी कविताओं में वो सारे चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। फिर उन्होंने सेंट्रल को, हमारा जो भारत है उसको केंद्र में लाके, उसको सेंटर में लाके फिर इन्होंने अपनी कविताओं को लिखना शुरू किया है। तो आपको अलग-अलग तरीके के नायडू जी की, सरोजिनी नायडू जी की कविताओं को भी देखने को मिलेगा। अब लंदन में जब किंग्स कॉलेज में पढ़ाई करने के लिए जाती हैं तो इन्हें प्यार हो जाता है। She fell in love. किसके साथ? गोविंद गोविंद राजू नायडू के साथ, जो कि एक नॉन ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करते हैं और एक फिजिशियन होते हैं, लेकिन उनकी फैमिली उनको सपोर्ट करती है और फिर 19 एज में, 19 साल की उम्र में 1898 में इनकी शादी हो जाती है, जिसके बाद फिर सरोजिनी चट्टोपाध्याय जी सरोजिनी नायडू के नाम से जानी जाती हैं। इनके चार बच्चे हैं, जय सूर्या, पद्मजा नायडू का नाम आपने कई बार सुना होगा, इसके अलावा रणधीर और लीलामन इनके बच्चे होते हैं। अब जैसे कि इनके पॉलिटिकल करियर के बारे में हम शुरुआत करते हैं तो पॉलिटिकल करियर की शुरुआत इनकी 1905 में होती है। 1905 वही समय है जब बंगाल का पार्टीशन होता है और बंगाल का पार्टीशन जो है बेसिकली डिवाइड एंड रूल के लिए किया जाता है कि तोड़ो और राज करो, है ना, बांटो और राज करो, हिंदुओं को अलग करो, मुसलमानों को अलग करो। और रीज़न क्या देते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि बंगाल प्रेसिडेंसी बहुत बड़ी है, हम प्रॉपरली उसमें एडमिनिस्ट्रेट नहीं कर पा रहे, इसलिए हम इसको डिवाइड कर रहे हैं। तो इससे काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है सरोजिनी नायडू के ऊपर और काफ़ी ज़्यादा दुखी होती हैं इस बंगाल के पार्टीशन से और उसके बाद 1905 में ये पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हो जाती हैं। यहाँ से इनके पॉलिटिकल करियर की शुरुआत होती है। हालांकि अभी गांधी जी से मुलाकात नहीं हुई 1914-15 में, क्योंकि गांधी जी तो अभी साउथ अफ्रीका में है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, गांधी जी 1915 में साउथ अफ्रीका से वापस आएंगे और उसके बाद उनकी मुलाकात सरोजिनी नायडू से होती है और सरोजिनी नायडू जी उनकी जो कह सकते हैं उनकी जो फिलॉसफी होती है, आइडियोलॉजी होती है, स्वराज की भावना होती है, उनसे काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर होती हैं और महात्मा गांधी जी के फिर कदम से कदम मिला के चलती हैं। हर एक जो मूवमेंट महात्मा गांधी जी ने शुरू किया है उसमें सरोजिनी नायडू आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे, चाहे वो सत्याग्रह हो, नमक सत्याग्रह हो, भारत छोड़ो आंदोलन, असहयोग आंदोलन, कोई भी मूवमेंट आप उठाएंगे वहाँ पर सरोजिनी नायडू आपको ज़रूर देखने को मिलेंगी। तो हम बात करते हैं इनके पॉलिटिकल करियर के बारे में। जैसा कि मैंने कहा कि 1905 में इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस को, आईएनसी को ज्वाइन कर लिया। क्यों? बंगाल के पार्टीशन के बाद दुखी होकर, ठीक है। इसके बाद आपने सुना होगा कि 1917 में, 1916-17 में बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट ने भारत में होम रूल लीग मूवमेंट की शुरुआत की थी। तो एनी बेसेंट का जो होम रूल मूवमेंट था उसके साथ भी सरोजिनी नायडू जुड़ गई और उनके साथ मिलकर इन्होंने women empowerment, women welfare, social welfare जैसे मुद्दों पे काम किया। और उन्नीस सौ सत्रह, नाइनटीन सेवनटीन में, 1917 में इन्होंने वीमेन्स इंडिया एसोसिएशन का फॉर्मेशन भी किया। तो वीमेन्स इंडियन एसोसिएशन का फॉर्मेशन 1917 में हुआ और सरोजिनी नायडू के द्वारा उसकी स्थापना की गई है। जैसे कि मैंने कहा कि एनी बेसेंट के होम रूल मूवमेंट को इन्होंने ज्वाइन किया और इसके साथ साथ 1915 से 1918 का जो दौर है उसमें इन्होंने अलग अलग रीजन में भारत के अलग अलग प्लेसेस में विजिट किया, अपने लेक्चर्स को डिलीवर किया, लोगों को बताया कि वीमेन राइट्स कितने ज़रूरी हैं, गर्ल्स की एजुकेशन क्यों ज़रूरी है, विडो रीमैरिज पे भाषण दिए। तो कई तरीके तरीकों से इन्होंने वीमेन एम्पावरमेंट और सोशल वेलफेयर के लिए काम करने के लिए भारत के अलग अलग कोनों में इन्होंने विजिट किया है नाइनटीन फिफ्टीन से 1918 तक, ठीक है।
अगली बात करते हैं, जब 1905 में इन्होंने पॉलिटिक्स में एंट्री की, 1905 में जब इन्होंने पॉलिटिक्स में एंट्री की, इंडियन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन किया, उसी समय 1905 में इन्होंने एक बहुत ही फेमस अपना पहला पोएम का कलेक्शन भी लॉन्च किया था, पब्लिश किया था, जिसका नाम है द गोल्डन थ्रेशोल्ड। तो ये कई बार एग्जाम में पूछा गया कि द गोल्डन थ्रेशोल्ड किसकी रचना है, तो सरोजिनी नायडू की रचना है। 1905 में इनका ये पहला पोएम का कलेक्शन पब्लिश हुआ था। और फिर 1927 में, 1927 में इस, इन्होंने सेकेंड पार्ट, मतलब ये जो सेकेंड रचना है द फेदर ऑफ डॉन, वो लिखी थी, बट पब्लिश जो है इनकी बेटी पद्मना, पद्मजा नायडू के द्वारा नाइनटीन सेवेंटी, सिक्सटी वन में किया गया। तो क्या कहा मैंने कि इनकी पहली पोएम की जो कलेक्शन है वो 1905 में पब्लिश हुई, जो कि गोल्डन थ्रेशोल्ड है, और सेकंड जो कलेक्शन है वो पद्मजा नायडू, जो कि इनकी डॉटर हैं, 1961 में पब्लिश किया सेकंड कलेक्शन ऑफ पोएम, जिसका नाम है द फेदर ऑफ डॉन, जो कि लिखी गई थी 1927 में। 1927 वो साइमन कमीशन का समय, तब वो सेकंड लिखी गई थी। इसके अलावा मोहम्मद अली जिन्ना की बायोग्राफी भी इन्होंने लिखी है, ठीक है, ऐसे कई सारे पॉलिटिकल लीडर के ऊपर इन्होंने काम किया है। अब हुआ क्या था, 1911 का दौर था, 1911 का समय था, और उस समय काफ़ी ड्रॉट आया हुआ था, सूखा फैला हुआ था और कई कई जगहों पे जो है वो फ्लड आया हुआ था, क्योंकि ऐसा होता ही है भारत में किसी एरिया पे पानी ज़्यादा हो रहा है तो सूखा फैला सूखा है, कहीं पानी ज़्यादा है तो फ्लड आया हुआ है, कहीं पे पानी नहीं है तो सूखा है। तो उस समय फ्लड आया हुआ था, तो फ्लड में जो बाढ़ प्रभावित लोग हैं उनकी काफ़ी ज़्यादा इन्होंने मदद की थी, चाहे हेल्थ, हेल्थ फैसिलिटी प्रोवाइड करने में, फूड प्रोवाइड करने में, उनको डिस्प्लेस कराने में। तो इसलिए 1911 में ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा इन्हें केसरी हिंद का टाइटल दिया गया था। तो केसरी हिंद का मेडल जो है 1911 में सोशल वर्क के लिए सरोजिनी नायडू को दिया जाता है। लेकिन होता क्या है, 1919 में, 1919 में क्या होता है, जलियांवाला बाग मैस्कर हो जाता है। तो जलियांवाला बाग मैस्कर के बाद आपको पता है जितने बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस थे उस समय के, बड़े-बड़े लीडर्स थे, उनके पास जो भी टाइटल थे वो उन्होंने लौटा दिए, और उनमें से सरोजिनी नायडू भी थी, और उन्होंने जो केसरी हिंद का मेडल उन्हें दिया गया था वो जलियांवाला बाग मैस्कर के बाद इन्होंने रिटर्न कर दिया। तो इस बात को याद रखना है कि 1911 में उन्हें केसरी हिंद का मेडल मिला था, लेकिन 1919 में उन्होंने केसरी हिंद का मेडल लौटाने का काम किया था। ठीक है, she joined Mahatma Gandhi Satyagraha movement. तो इन्होंने महात्मा गांधी जी के सत्याग्रह मूवमेंट को ज्वाइन किया 1917 के बाद, 1917 के बाद, ठीक है, ज्वाइन कर लिया। उसके बाद इन 1919 जब जलियांवाला बाग मैस्कर हो गया, इन्होंने अपने केसरी हिंद का टाइटल लौटा दिया। उसके बाद she went to London as a part of All India Home Rule League. तो लंदन जाती हैं All India Home Rule League के पार्ट के रूप में, और उसके बाद वहाँ से इंडिया के नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट में शामिल होती हैं, असहयोग आंदोलन में शामिल होती हैं, जो कि 1920 में शुरू किया जाता है महात्मा गांधी जी के द्वारा।
ठीक है, अब महात्मा गांधी जी के इन्होंने असहयोग आंदोलन में पार्टिसिपेट किया, उसके अलावा होम रूल लीग से भी जुड़ी हुई थी, तो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो गई थी और एक फीमेल का आइकन बन चुकी थी। आज भी फीमेल का आइकन है और उस समय और भी ज़्यादा इनका वर्चस्व बहुत ज़्यादा था। इसलिए आपने हमेशा देखा होगा इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो सेशन होते थे दिसंबर के महीने में, उसमें जो प्रेसिडेंट बनाया जाता था एक ऐसे व्यक्ति को बनाया जाता था जिसकी पॉपुलरिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत सारे लोग उनसे कनेक्ट कर सके। जैसे कि नेताजी को बना दिया तो नेताजी के साथ यूथ जुड़ सकते हैं, है ना। वैसे ही Sarojini Naidu जी को इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनाया 1925 में, जिससे पूरी महिलाएं जो हैं वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के मूवमेंट के साथ जुड़ सकें। अगर मैं बात करूँ तो ये पहली इंडियन और ओवरऑल सेकंड नंबर की महिला थी जिन्हें इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनाया गया, क्योंकि हम सभी जानते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस की पहली अध्यक्ष कौन बनी थी, एनी बेसेंट बनी थी, लेकिन वो भारतीय नहीं थी। पहली भारतीय महिला जिन्हें इंडियन नेशनल कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया था वो Sarojini Naidu थी और ओवरऑल इस सेकंड नंबर की फीमेल थी जिन्हें इंडियन नेशनल कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया था 1925 में। ठीक है, इसके अलावा 1928 से 29 तक इन्होंने नॉर्थ अमेरिका के अलग-अलग सिटीज़ का विजिट किया, वहाँ पर कांग्रेस के जो मूवमेंट हमारे देश के अंदर चल रहा है वहाँ पर लेक्चर दिया, जिससे वहाँ की जनता भी अवेयर हो सके कि भारत में क्या मूवमेंट रन हो रहे हैं। और गांधी जी के साथ इन्होंने जो दांडी मार्च था, जो सॉल्ट सत्याग्रह था, उसमें इन्होंने पार्टिसिपेट भी किया था। ठीक है, इसके अलावा इन्होंने क्या किया, she was a founding member of All India Women Conference in 1927। All India Women Conference की 1927 में फाउंडिंग मेंबर रही हैं और she has also presided over East African and Indian Congress 1929 session in South Africa. Indian Congress का जो सेशन था साउथ अफ्रीका में 1929 में, उसको भी प्रेसिडेंट, मतलब उसकी भी प्रेसिडेंट रही हैं। तो ये कुछ उनके कंट्रीब्यूशन रहे हैं हमारे देश के लिए। जैसा कि मैंने कहा महात्मा गांधी जी के क्विट इंडिया मूवमेंट में भी शामिल थी, दांडी मार्च में भी शामिल थी। दांडी मार्च में शामिल होने के बाद इन्हें जेल भी जाना पड़ा था और उसके बाद आपको पता है हमारे देश में जो है वो नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट मतलब सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हो जाता है और राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की शुरुआत हो जाती है। पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस सक्सेसफुल नहीं होती क्योंकि कांग्रेस का कोई भी व्यक्ति वहां पे पार्टिसिपेट नहीं करता। लेकिन सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बारे में आप लोग ने डेफिनेटली सुना होगा कि महात्मा गांधी जी राजपूताना नामक जहाज से सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में शामिल होने के लिए लंदन जाते हैं। तो उसी जहाज से Sarojini Naidu जी भी जो है वो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में शामिल होने के लिए 1931 में लंदन जाती हैं। तो याद रखेंगे Sarojini Naidu भी महात्मा गांधी जी के साथ सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में शामिल होने के लिए लंदन गई थी 1931 में, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं होती। वापस ये लोग इंडिया आ जाते हैं और नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट को, सॉरी सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट, सविनय अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट को वापस से शुरू करते हैं। अगर इसके पहले मैंने गलत बोला हो तो उसको करेक्ट कर लेना। सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट मतलब सविनय अवज्ञा आंदोलन को वापस से शुरू कर दिया जाता है।
और उसके बाद वापस से कई सारे बड़े-बड़े लीडर को जेल में डाल दिया जाता है और जिसमें से Sarojini Naidu जी का भी नंबर होता है। फिर 1942 में आपको पता है महात्मा गांधी जी के द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की जाती है और भारत छोड़ो आंदोलन जब 8 अगस्त को शुरू होता है तो उसके अगले ही दिन 9 अगस्त को जो ऑपरेशन जीरो होता है उसके अंतर्गत बड़े-बड़े लीडर को जो है वो जेल में डाल दिया जाता है। तो वापस से Sarojini Naidu जी को भी जेल में डाल दिया जाता है क्योंकि वो महात्मा गांधी जी के साथ क्विट इंडिया मूवमेंट में शामिल होती हैं। ठीक है, उसके बाद जब हमारा देश आज़ाद हो जाता है तो Sarojini Naidu ji first women governor होती हैं भारत की। Sarojini Naidu become the first women governor of India and serve as the governor of United Province of Agra and Awadh 1947 से 1949 तक। तो ये बात भी आपको याद रखनी है। तो हमने क्या क्या सीख लिया कि Sarojini Naidu जो कि एक फ्रीडम फाइटर है, नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भारत कोकिला के नाम से जिन्हें जाना जाता है, उनका जन्म 13 फरवरी को होता है 1879 में हैदराबाद में। फिर इन्होंने लंदन में स्टडी की है, लंदन के अलावा कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में स्टडी की है। फिर ये पहली महिला होती है जो कि गवर्नर होती है 1947 में। ठीक है, ये सेकंड वीमेन होती है जो कि प्रेसिडेंट बनती है इंडियन नेशनल कांग्रेस की 1925 में। और इनकी माहिर मुनीर रचना और गोल्डन थ्रेशोल्ड एक काफ़ी पॉपुलर रचना है जिनसे क्वेश्चन लगातार एग्जाम में बनते हैं। आइए हम अंत में बात कर लेते हैं इनकी डेथ के बारे में। इनका निधन सेकेंड ऑफ मार्च 1949 में कार्डियक अरेस्ट के कारण हो जाता है लखनऊ में। कहाँ पर होता है? लखनऊ में इनका निधन कार्डियक अरेस्ट के कारण उन्नीस सौ उनचास में हो जाता है। ठीक है, She had been the strongest advocate of father of nation Mahatma Gandhi and had supported him to every ideology of make India free from the British rule. ये भी स्वराज चाहती थी और इंडिया को फ्री करना चाहती थी ब्रिटिश रूल से, और महात्मा गांधी जी को इन्होंने एक निकनेम दिया था विच इज मिक्की माउस। इसके अलावा इनकी लेगेसी के ऊपर बात करते हैं तो आज भी आप हैदराबाद में कई सारे आर्ट एंड कल्चर जो म्यूजियम्स हैं, गैलरीज हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनके नाम आप Sarojini Naidu के नाम पर देख सकते हैं। और 1990 में, 1990 में एक एस्ट्रॉइड था 5647 जिसका नाम Sarojini Naidu के नाम पर रखा गया था इनको सम्मान देने के लिए इनकी मेमोरी में। इसके अलावा अगर हम one thirty fifth anniversary, birth anniversary देखते हैं Sarojini Naidu की, जो कि 2014 में पड़ी थी, तब गूगल ने भी इन्हें सम्मान देने के लिए गूगल डूडल तैयार किया था Sarojini Naidu की पिक्चर के साथ। तो कई सारे सम्मान इन्हें दिए जाते हैं। आज भी ये हमारे देश में महिलाओं के लिए आइकन है, क्योंकि उस दौर में भी इन्होंने महिलाओं के राइट्स के लिए काफ़ी कुछ काम किया है। तो ये था Sarojini Naidu जी की बायोग्राफी। आई थिंक आपको सारी बातें समझ में आई होंगी, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आपने नोट डाउन कर लिया होगा। मिलते हैं ऐसे ही कुछ नए फिगर्स के ऊपर चर्चा करने के लिए, उनकी बायोग्राफी को समझने के लिए। अगर आप चाहते हैं कि किसी फ्रीडम फाइटर की बायोग्राफी मैं रिव्यू करूं तो आप उन पर्सन का नाम मुझे कमेंट में दे सकते हैं और फिर कमेंट के हिसाब से मैं उनमें से किसी एक को पिक करके आपके सामने वो बायोग्राफी डेफिनेटली पेश करूंगी। तब तक अपना ध्यान रखेंगे। Take care and bye bye.